जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम BA nd semester Sociology अर्थात समाजशास्त्र का nya syllabus देखेंगे, जिसमें हमें क्या पढ़ना है। हमारा कोर्स टाइटल है भारत में समाज, उसकी संरचना, संगठन और परिवर्तन। इसके विषय में हम अच्छे से जानेंगे कि कौन-कौन से टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं, कितने यूनिट्स हैं, अच्छे से सभी टॉपिक्स को हम देखेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ TELEGRAM चैनल को भी ज्वाइन कीजिए, क्योंकि जो भी CLASSES कराई जाती हैं वो आपको उसका PDF notes TELEGRAM चैनल पर प्रोवाइड कराया जाता है। तो हम देखेंगे ba 2nd semester Sociology का new syllabus, जिसका हमने टाइटल आपको बताया भारत में समाज, उसकी संरचना, संगठन और परिवर्तन। आप किस यूनिवर्सिटी से हैं यह कमेंट अवश्य कर दीजिएगा। और Sociology समाजशास्त्र को छोड़कर अन्य दो सब्जेक्ट और एक माइनर सब्जेक्ट आपका कौन सा है कमेंट करके हमें अवश्य बताइएगा। इसके आपके जो दो अन्य सब्जेक्ट हैं उनके भी syllabus बताए जाएं और CLASSES जल्द ही स्टार्ट की जाएं, क्योंकि अब की बार आपका एग्ज़ाम होने से पहले आपका जो syllabus है अच्छे से कंप्लीट कराया जाएगा। इस बात का विशेष ध्यान रखा जाएगा, क्योंकि पिछली बार कई यूनिवर्सिटीज़ के बच्चों का यह था प्रॉब्लम थी कि हमारा जो एग्ज़ाम है उससे पहले syllabus नहीं ख़त्म हो पाया था। तो अब की बार आपका syllabus अच्छे से कंप्लीट कराया जाएगा, इसलिए अपने यूनिवर्सिटी का नाम आप अवश्य बता दें। तो चलिए देखते हैं यूनिट फर्स्ट हमारा क्या है, हमें कौन-कौन सा टॉपिक पढ़ना है। वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दिया करिए। यूनिट फर्स्ट हमारा है the structure and composition of Indian society, भारतीय समाज की संरचना और रचना के विषय में हमें इसमें पढ़ना है। भारतीय समाज में जैसे कि विलेज, गांव, कस्बा, सिटी, टाउन, कस्बा, सिटी जो है शहर, रूरल अर्बन लिंकेजेस, ग्रामीण शहरी संबंध, university and diversity in Indian society, भारतीय समाज में एकता एवं विविधता, ये सभी टॉपिक हमें यूनिट फर्स्ट में पढ़ने हैं। सबसे पहले भारतीय समाज की संरचना और रचना, और संरचना और रचना के टॉपिक के अंदर ही हमें गांव के बारे में पढ़ना है, कस्बों के बारे में हमें पढ़ना है, शहर के विषय में हमें पढ़ना है, ग्रामीण शहरी संबंध पढ़ने हैं और भारतीय समाज में एकता एवं विविधता हमें पढ़ना है। ये हमारा हो गया यूनिट फर्स्ट। ये अच्छे टॉपिक हैं, बहुत ही अच्छे से आपको कवर कराए जाएंगे। यूनिट सेकंड हमारा जो है Indological, historical, structural and functional perspective to study Indian society, भारतीय समाज का अध्ययन करने के लिए इंडोलॉजिकल, ऐतिहासिक, संरचनात्मक और कार्यात्मक परिप्रेक्ष्य के दृष्टि से, मतलब भारतीय समाज का अध्ययन हम इन सभी दृष्टि से कैसे करेंगे, ये हमें इस यूनिट में पढ़ना है। आपको यहाँ पर हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में syllabus बताया जा रहा है, क्योंकि जब आप syllabus अच्छे से समझ लेंगे तभी आप अच्छे से पढ़ाई कर पाएंगे। क्योंकि पिछले semester में हमने जो आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन में syllabus आता है उसमें बताया था, और उसमें जो है इंग्लिश में ही, सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में syllabus था, तो बच्चों को समझने में थोड़ा कठिनाई हुई थी। तो इस बार आपके लिए ये प्रिंटिंग करके लाया गया है। आपको यह जो प्रिंटेड syllabus है यह भी TELEGRAM चैनल पर मिल जाएगा, इसलिए TELEGRAM चैनल पर जुड़ना ना भूलें और अच्छे से स्टार्टिंग से ही सभी CLASSES अटेंड करें। यूनिट थर्ड जो है इसमें हमें पढ़ना है कल्चरल एंड एथनिक डाइवर्सिटी, सांस्कृतिक और जातीय विविधता। सांस्कृतिक विविधता कैसी है, जातीय विविधता कैसी है, जैसे कि diversity in respect of language, भाषा, कास्ट, जाति, रीजन, धार्मिक, रीजन मतलब क्षेत्र होता है, और रिलीजियस बिलीफ्स, धार्मिक मान्यताओं एंड प्रैक्टिसेस और प्रथाओं के संबंध में विविधता। सांस्कृतिक और जातीय विविधता किसमें, किसके परिप्रेक्ष्य, भाषा में विविधता, जाति में विविधता, क्षेत्र में विविधता, धार्मिक मान्यताओं में विविधता और प्रथाओं के संबंध में विविधता जो हमारे भारत देश में, हमारे संस्कृति में है, उसको हमें यूनिट थर्ड में पढ़ना है। ये हमारा यूनिट थर्ड हो गया। यूनिट फोर में हमें क्या पढ़ना है, यूनिट फोर में हमें पढ़ना है tribal communities in India, Bharat में जनजातीय समुदाय के विषय में पढ़ना है। जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन, भौगोलिक वितरण, प्रॉब्लम ऑफ एसिमिलेशन, समावेश की समस्या, इंटीग्रेशन एंड एसर्टशन, एसर्शन में एकीकरण और दावा, backwardness and under development in tribe, पिछड़ापन और जनजाति में अविकसितता, अंडर डेवलपमेंट मतलब जो डेवलपमेंट विकसित होने के एक प्रकार से प्रोसेस में है वह अंडर डेवलपमेंट होते हैं। तो हमें क्या पढ़ना है यूनिट फोर में, भारत में जनजातीय समुदाय के विषय में पढ़ना है, भौगोलिक वितरण, समावेश की समस्या पढ़नी है, एकीकरण और दावा पढ़ना है, पिछड़ापन और जनजाति में अविकसितता को हमें पढ़ना है। ये हमारा यूनिट फोर हो गया। यूनिट फाइव हमारा है basic institution of Indian society, भारतीय समाज की बुनियादी संस्थाएं कौन-कौन सी हैं, कास्ट, जाति, मैरिज, विवाह, रिलीजन, धर्म, क्लास, वर्ग एंड जॉइंट फैमिली, संयुक्त परिवार क्या होता है, मतलब जाति कितने प्रकार की हैं, जाति होती क्या है, कैसे जाति धीरे-धीरे किस प्रकार से शुरुआत हुई, विवाह के प्रकार, विवाह कितने प्रकार के होते हैं, अलग-अलग प्रथाओं में कैसे होते हैं, धर्म के विषय में, वर्ग के विषय में और संयुक्त परिवार कौन सा परिवार कहलाता है, ये सभी चीज़ें हमें यूनिट फाइव में पढ़नी है। यूनिट सिक्स हमारा जो है, यूनिट सिक्स में हमें पढ़ना है social classes in India, Bharat में सामाजिक वर्ग, एग्रेरियन रूरल, भारतीय के कृषि ग्रामीण, इंडस्ट्रियल अर्बन, औद्योगिक शहरी, द मिडिल क्लास मध्यम वर्ग, एक्सक्लूशन बहिष्करण, इंक्लूशन समावेशन, बैकवर्ड क्लासेस पिछड़ा वर्ग, दलित्स एंड वुमेन महिलाएं। भारत में जो सामाजिक वर्ग अलग-अलग हैं, जैसे कि महिलाओं का अलग वर्ग और दलित पिछड़ा वर्ग, बहिष्करण और समावेशन के विषय में पढ़ना है। मध्यम वर्ग, औद्योगिक शहरी लोगों के विषय में, कृषि ग्रामीण लोगों के विषय में हमें अच्छे से पढ़ना है। ये हमारा यूनिट सिक्स हो गया। अगला हमारा है यूनिट सेवन, इसमें हमें पढ़ना है पॉपुलेशन के विषय में, जनसंख्या के विषय में। स्ट्रक्चर एंड डायनामिक्स, संरचना और गतिशीलता, किस प्रकार से हमारी जनसंख्या बढ़ती जा रही है, उसका स्ट्रक्चर कैसा है, उसकी संरचना कैसी है। डेमोग्राफिक एनालिसिस, जनसांख्यिकी विश्लेषण पढ़ना है। पॉपुलेशन एक्सप्लोशन, जनसंख्या विस्फोट क्या होता है। डेमोग्राफिक थियरीज, जनसांख्यिकी सिद्धांत पढ़ने हैं। पॉपुलेशन ग्रोथ, जनसंख्या वृद्धि एंड कंट्रोल और नियंत्रण के विषय में हमें पढ़ना है। तो यूनिट हमारा जो सेवन है, इसमें क्या क्या पढ़ना है? जनसंख्या की संरचना और गतिशीलता, जनसांख्यिकी विश्लेषण, जनसंख्या विस्फोट, जनसांख्यिकी सिद्धांत और जनसंख्या वृद्धि और नियंत्रण के विषय में हमें पढ़ना है। अगला यूनिट हमारा यूनिट एट है, change and transformation in Indian society, भारतीय समाज में परिवर्तन और परिवर्तन, भारतीय समाज में परिवर्तन कैसे हुआ है, जैसे कि हमारा फैक्टर्स अफेक्टिंग नेशनल इंटीग्रेशन, राष्ट्रीय एकता को प्रभावित करने वाले कारकों के विषय में पढ़ना है। कास्टिज्म, भारत में जातिवाद, politics of caste in India, जातिवाद और जाति की राजनीति के विषय में हमें पढ़ना है, किस प्रकार से हमारे भारत देश में जाति के ऊपर लोग राजनीति कर रहे हैं। Communalism and politics of communalism, सांप्रदायिकता और सांप्रदायिकता की राजनीति पढ़नी है। नक्सलिज्म, नक्सलवाद के विषय में हमें पढ़ना है। ये हमारा जो ये लगता है लास्ट यूनिट है। ये लास्ट यूनिट में हमें क्या-क्या पढ़ना है? भारतीय समाज में परिवर्तन पढ़ना है, राष्ट्रीय एकता को प्रभावित करने वाले कारकों के विषय में पढ़ना है, भारत में जातिवाद और जाति की राजनीति पढ़नी है, सांप्रदायिकता भारत में और सांप्रदायिकता की राजनीति राजनीति पढ़नी है और नक्सलवाद के विषय में हमें पढ़ना है। ये हमारा हो गया बीए nd semester का यह syllabus. बहुत ही जल्द आपकी CLASSES स्टार्ट होंगी। कमेंट अवश्य करें अपने यूनिवर्सिटी का नाम, अपने अन्य सब्जेक्ट्स का नाम और CLASSES जिससे आपकी अच्छे से स्टार्ट हो जाएं। चैनल पर बने रहें, जल्द ही सभी जो syllabus के टॉपिक्स हैं कंप्लीट कराए जाएंगे और TELEGRAM चैनल ज्वाइन करें, नोट्स प्रोवाइड हो जाएंगे, वहां पर आप प्राप्त कर लेंगे, जिससे आपको रिवाइज़ करना हो तो उसमें भी आसानी होगी, सेल्फ नोट्स बनाना चाहते हैं तो उसमें भी आपके लिए आसानी होगी। धन्यवाद। चैनल पर बने रहिए, अपने दोस्तों के पास भी वीडियो शेयर करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।